सर आप तो देख ही रहे हैं कि क्या स्थिति है मेरे बच्चा का। अपने खुद से भी बेचारा अपना खाली खाना खा लेता है, खाना खाएगा तो देख लें गिरा लेता है अपना।
मनीष कश्यप जेल से बाहर आ चुके हैं और एक अयांश का मैटर था, देखा आप लोगों ने शुरुआती से जिस तरीके से उठाया। एक बच्चा हमारे साथ पटना में है और देख पा रहे होंगे इनको जो है एक डिजीज है, प्रॉब्लम है और ये कोई भी काम अपने खुद से नहीं कर पाते हैं। माँ इनके साथ है और सर भी यहाँ पे मौजूद है। इन लोगों से बात करेंगे और इनका दर्द इतना ज़्यादा है कि मतलब शब्दों में बयां करना मुश्किल है। हम इनकी आवाज़ को बुलंद करने के लिए और मुहिम चलाने के लिए यहाँ पे मौजूद इनके घर पे आए हुए हैं और इस आवाज़ को हम चाहेंगे कि आप लोग भी इतना ज़्यादा इस वीडियो को भी शेयर करिएगा कि ये हमारी आवाज़ जो है केंद्र में मोदी सरकार तक पहुंचे और उनकी माँ की माँ का जो जैसा कि गुहार था कि DMD एक जो रोग है उसमें बच्चों की जो मृत्यु हो रही है लगातार जो है उसमें उसको मुहिम चला करके रोकने का काम करेंगे। इनसे बात करेंगे। सबसे पहले दीजिए, क्या नाम है आपका?
ठीक है।
बस।
आ? कि न्यूज़ वाले कोई यहाँ पे नहीं पहुँचते हैं, इनको दिखाते नहीं है कोई, कैसे बचेंगे, हम भी जीना चाहते हैं। इनकी तमन्ना है कि जिए बच्चों की तरह खेले। खेलना चाहते हैं बाबू जाके बाहर? बाहर जा चाहना चाहते हैं खेलना?
हाँ।
अच्छा, स्कूल में जाते थे तो अभी आ, क्या, क्या प्रॉब्लम होता था आपको?
चल
क्या बोलते थे? चलने में प्रॉब्लम हो रही थी। अच्छा, बच्चे बोलते भी थे कि ए, मतलब आप सही से नहीं चल पाते हैं, तो इस पे भी उड़ाते थे मजाक, इसलिए आप स्कूल छोड़ दिए, ऐसा पता चला है ना?
मुझे नहीं पता।
क्या नाम है आपका?
अभी तो पता है।
फिर से बता दीजिए।
अंशिना।
अंसिना नाम है इनका। और अच्छा, आप हमको बुला रहे थे ना कि आइए आप लोग, आए ना हम लोग, हैं कि नहीं? बोलिए, आए ना हम लोग, तो फिर खुश नहीं है हम लोग के आने से?
आया।
खुश नहीं हैं? नहीं खुश हैं, चले जाएं हम लोग। हम्म? देखिए इधर देखिए, बच्चे जो है दिन भर यहाँ पे गेम देखते रहते हैं। दिखाइएगा थोड़ा सा, देखिए गेम अभी देख रहे हैं और इनका जो है जीवन यहीं पे सीमित हो चुका है। और हम चाहेंगे हमारे जो सरकार सत्ता में जो बैठे लोग हैं उनसे भी हम चाहेंगे इस चीज़ को कि आप लोग इस चीज़ को देखिए, समझिए कितने लोग जो है, कितने बच्चे जो है इस रोग से ग्रसित है। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, चल नहीं पाते हैं, दिन भर यहाँ पे बैठे रहते हैं और बैठ करके जो इनका यापन हो रहा है जीवन का, स्कूल स्कूलिंग लाइफ तो बिल्कुल छूट ही चुका है। इनसे माँ, इनकी माँ यहाँ पे मौजूद है, इनसे भी बात करते हैं। ए, कैसे पूरे दिन सर्वाइव कर पाती होंगी। इसे माँ को सलूट है जो कि ऐसे चार साढ़े चार साल से बच्चा भी नौ साल का हो चुका है और लगातार चार साल से सफर कर रही हैं।
सर आप तो देख ही रहे हैं कि क्या स्थिति है मेरे बच्चा का। अपने खुद से भी बेचारा अपना खाली खाना खा लेता है, खाना खाएगा तो देख लें गिरा लेता है अपना, नहीं खा पाता है।
हम्म।
कभी कभी टाइम नहीं लगता है तो मैं बोलते हैं कि बाबू खा लो, हम नहीं खिला पाएँगे। कभी टाइम लगता है तो हम अपना खिला भी देते हैं, लेकिन हमेशा जिद करते हैं, मम्मी तुम खिलाओ। लेकिन माँ के भी आप समझ सकते हैं, माँ के घर भी सारा देखना है, देखते हुए भी बच्चा के केयर करना है, फिर भी हम इनको कुछ कमियाँ होने नहीं देते हैं। सोचते हैं कि जब तक हम रहें ना सर, तब तक हम इसको कुछ के कमियाँ होने नहीं दें। आप लोग आए हैं तो मेरा बहुत खुशी हो रहा है कि मेरा बच्चा आप लोग के सामने बुला रहा था हमेशा।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आप सुने होंगे, वीडियो भी देखे होंगे। यही मेरा रिक्वेस्ट है कि सर आप लोग भी साथ दें और इतना साथ दें कि हम सरकार के पास पहुँचे। एक आदमी के बस के बात नहीं है इसका। हम तो चाहेंगे कि बिहार सरकार, भारत सरकार, पूरे देश के जितना नेता अधिकारी कोई भी है, सब लोग मिल के हम इस पे सर्च करवाएँ और दवा निकलवाएँ कि हमारा बच्चा के जान बच सके। अगर एक बच्चा के माँ लड़ती है, अगर दवा निकल जाता है तो बहुत सारा भारत में वैसा बच्चा है कि हमारा बहुत सारा बच्चा के जीवन बच सकता है। अगर बच्चा अपना भविष्य में बचता है तो ज़रूर कुछ करेगा आपके देश में। आप सोचते हैं कि वो सीमा पर जाकर सेवा कर रहे हैं, तो इन बच्चों को जीवन बचेगा तो क्या ये बच्चा नहीं जाकर सेवा कर सकता?
बिल्कुल क्यों
यहाँ निकलते थे सर खेलने के लिए तो लोग देख के भी हट जाता था, तो बोलता था माँ हमको देख के लोग हट जाता है।
हम्म हम्म।
तो हम बोले जाने दो बेटा, दुनिया से क्या लेना देना है, आपके माँ बाप तो हमेशा साथ है, आपकी दीदी है, अपने दीदी के साथ खेल सकते हैं। तो बच्चा की ये सब ज़्यादा थोड़ा माइंड पर असर पड़ता है। बच्चा को लगता है कि देखो आज हम अच्छा रहते तो पढ़ने जाते बैग लेके, अच्छा रहते तो अपना साथ में खेलते, तो कोई नहीं ना देख के भागता। तो कोई नहीं जानता है कि किसके साथ क्या होने वाला है। लेकिन यही मेरा हाथ जोड़ी है आप सभी लोग से कि मेरे को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें और सरकार तक मुझे पहुंचाएँ कि सरकार इस पे अच्छा से ध्यान दे और सर्च करवाएँ, इसका इलाज निकले, हमारे बच्चों के जीवन बच सके।
और ऐसे तमाम बच्चे जो है भारतवर्ष में हैं। <clears throat> ऑफ कैमरा हमारी बात हो रही थी कि एक आंकड़े की बात कही जा रही थी कि नाइन्टी एट थाउजेंड अंठानवे हजार है ना, अंठानवे हजार ही ना, अप्रोक्स अंठानवे हजार बच्चों बच्चे जो है भारत में ग्रसित है। कैसे रोग का एक इलाज नहीं हो पा रहा है, मस्कुलर बॉडी से जो है पूरा पैरालिसिस है, है ना। क्या बात करते हैं थोड़ा सा बीमारी के बारे में कि क्या कुछ, आइएगा सर थोड़ा सा, क्या कहते हैं इस बीमारी को?
इस बीमारी को कहते हैं ड्यूचेन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी और इसको शॉर्ट में कहते हैं DMD.
हम्म।
DMD कह सकते हैं कि लाइलाज बीमारी है, जो कि अनुवांशिक बीमारी भी इसको हम कहते हैं। रेयर डिजीज में आता, आता है। और हमारे देश के प्रधानमंत्री ने एक फंड निकाला था इस रेयर डिजीज बीमारी के लिए कि 50 लाख रुपए का आपका फंड रहेगा रेयर डिजीज में, लेकिन ये बच्चे के जो बीमारी है वो 50 लाख की नहीं है।
तकरीबन करोड़ों में है, जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते हैं एक साधारण से परिवार से इसके इलाज के बारे में। लेकिन हमें एक ही चीज़ कहेंगे सरकार से कि ताकि इस बच्चे के जो है बीमारी के बारे में थोड़ा ध्यान दे और हमारे देश में इस बच्चे के लिए रिसर्च करे और रिसर्च करने के बाद उस बच्चे को इलाज लास्ट व्यक्ति तक पहुँचे, जैसे कोरोना की दवाई वो लास्ट व्यक्ति तक पहुँचा है, वैसे इस बीमारी का इलाज जो है लास्ट व्यक्ति तक पहुँचे, ताकि हमारे देश के भविष्य जो है बच्चे ही हैं और हमारे देश के भविष्य को बचाया जा सके।
आखिर कहाँ सरकार से कहाँ चूक हो जा रही है इस चीज़ में? इतने ज़्यादा बच्चे जो है इस रोग से ग्रथित ग्रसित हैं और उसके बाद भी जो है इलाज नहीं हो रहा है। जैसा कि बता रही हैं बहन हमारे साथ जो है बता रही हैं कि काफ़ी टाइम से अनुवांशिक बीमारी ये कह सकते हैं एक प्रकार से इनके भाई को भी थी। हमारी ऑफ कैमरा बात हो रही थी, बात कर।